हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है NCERT आधारित SCIENCE के प्रश्न और उत्तर, जिसका आज सेट नंबर एक है, क्योंकि आज से हम सब नए सीरीज की शुरुआत कर रहे हैं। तो ये SCIENCE आधारित क्वेश्चन होंगे जो कि NCERT बेस्ड होंगे, ठीक है। क्योंकि 69 बीपीएससी इवन 70 बीपीएससी आगे जितने भी एग्जाम आने वाले हैं वहां पे कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा पूछे जाएंगे। चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, बीपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं या फिर आप दरोगा का एग्जाम देंगे, Bihar SSC जो इंटर स्तरीय फॉर्म आया है उसका एग्जाम देंगे, बिहार पुलिस का एग्जाम देंगे, तो कोई भी अगर आप एग्जाम दे रहे हैं जहाँ पे SCIENCE के प्रश्न पूछे जाते हैं तो वहाँ पे NCERT आधारित प्रश्न पूछे ही पूछे जाएंगे। तो इस कारण से इस सीरीज को शुरू करने का हमारा उद्देश्य है कि आपका एक भी प्रश्न SCIENCE का छूटे नहीं, चाहे वो कितना भी इजी हो या कितना भी हार्ड हो, ठीक है। अगर आप इस पूरे वीडियो को देखेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या एक्चुअल में पढ़ाया जा रहा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज ये शुरू किया हूँ, इसका मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा NCERT आधारित SCIENCE के प्रश्न और उत्तर, तो आप वहां से जाकर के डेली देख पाएंगे। इसके अलावा अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम लिंक मैं शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर के फ्री ऑफ कॉस्ट आप पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और एक एक करके प्रश्न को देखते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, कंबल को हाथ में पकड़कर डंडे से पीटने पर धूल कण अलग हो जाता है, इसका क्या कारण है? तो इसका कारण है विराम का जड़त्व, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि कंबल को हाथ से पकड़कर डंडे से पीटने पर धूलकण अलग हो जाता है। जब भी आप कंबल को झाड़ते हैं तो उससे धूलकण बाहर आ जाता है, तो उसका क्या कारण होता है? विराम का जड़त्व। कुछ और उदाहरण से समझते हैं कि विराम का जड़त्व एक्चुअल में है क्या। तो बस के अचानक चलने पर उसमें बैठे यात्री पीछे की ओर गिर पड़ते हैं, इसका कारण भी क्या है? विराम का जड़त्व। या पेड़ की शाखाओं को तेजी से हिलाने पर उसमें फल नीचे गिर पड़ते हैं, इसका कारण भी क्या है? विराम का जड़त्व। नीचे मैं विराम का जड़त्व का परिभाषा भी लिख चुका हूं। तो वस्तु का वह गुण जो अपनी विराम अवस्था में होने वाले परिवर्तन का विरोध करता है, विराम का जड़त्व कहलाता है। एक्चुअल बात इसमें अगर समझने का प्रयास करें तो बस बस के अचानक चलने पर उसमें बैठे यात्री पीछे की ओर गिर जाते हैं, ऐसा क्या कारण है? देखिए बस पे जैसे ही बैठते हैं तो हमारा जो नीचे का हिस्सा है वो तो बस से कनेक्टेड रहता है, लेकिन ऊपर का हिस्सा जो है वो बस से कनेक्टेड नहीं रहता है। इस कारण से बस से अचानक चलने पर यात्री पीछे की ओर गिर पड़ते हैं। तो इसका मुख्य कारण है विराम का जड़त्व। तो ये पहला का आंसर हो जाता है। आइए सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। तैरते समय पानी को पीछे की ओर धकेलना यह किसका उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यूटन के गति का तृतीय नियम यानी तीसरा नियम। सबसे पहले डिफिनेशन से समझते हैं कि न्यूटन की गति का तीसरा नियम क्या कहता है। देखिए नीचे परिभाषा है, जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तब दूसरी वस्तु भी पहले वस्तु पर उतना ही विपरीत दिशा में बल लगाती है। यानी जब हम तैरते हैं तो हम अपने हाथ को पीछे किए तो पानी में बल लगाए तो पानी भी हमारे ऊपर बल लगाता है, जिसके कारण से हम सब बढ़ पाते हैं, ठीक है। तो आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं। न्यूटन के गति के तृतीय नियम के कुछ अन्य उदाहरण समझते हैं। बंदूक से गोली चलने पर बंदूक का पीछे हटना, भूमि पर चलते समय पैरों को पीछे की ओर धकेलना। तो जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं तो धरती भी हमें धकेलती है, ठीक है, तभी हम आगे बढ़ पाते हैं। रेत पर चलने में कठिनाई होना, देखिए रेत में जब भी हम सब चलते हैं यानी बालू में चलते हैं जब भी, तो बालू विस्थापित हो जाता है। जैसे ही हम, हम पैर का दाब लगाते हैं बालू पे तो बालू पीछे की ओर घिसक जाता है, जिस कारण से चलने में कठिनाई होती है। रॉकेट का उड़ना भी इसी का एग्जाम्पल है, न्यूटन की गति का तीसरा नियम। फर्श से टकराने के बाद गेंद का वापस उछलना, ये भी न्यूटन की गति के तीसरे नियम का उदाहरण है। और कुएं से जल खींचना भी न्यूटन के गति के तीसरे नियम का उदाहरण है। तो इन सब में से कोई भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इन सबको आप याद रखेंगे उदाहरण सहित। आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। रॉकेट का प्रक्षेपण किस सिद्धांत पर कार्य करता है? इसका आंसर होगा रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। अब देखिए एक्चुअल में रॉकेट का प्रक्षेपण जो किया जाता है तो मुख्य रूप से यह क्या सिद्धांत होता है मैं आपको समझाता हूं। नीचे मैं वैसे एक्सप्लेन कर चुका हूं। तो रॉकेट में एक दहन कोष्ठ होता है, ठीक है, इसमें ईंधन भरा रहता है, एक बॉक्स रहता है उसमें ईंधन भरा होता है। ईंधन ठोस अथवा द्रव किसी भी प्रकार का हो सकता है। जब दहन कोष्ठ में ईंधन तथा किसी ऑक्सीकारक पदार्थ को मिलाकर विस्फोट कराया जाता है, यानी उस ईंधन को जलाया जाता है, विस्फोट कराया जाता है, इससे उत्पन्न उष्मा के कारण दहन कोष्ठ में दाब बहुत ऊंचा हो जाता है, ठीक है। जैसे हम उसमें आग लगाते हैं, उसके फ्यूल में, उसके ईंधन में आग लगाते हैं तो उसका जो दाब है वो बहुत ऊंचा हो जाता है तथा कोष्ठ से गर्म गैसें जेट के रूप में बहुत तीव्र वेग से बाहर निकलती है और रॉकेट त्वरित गति से आगे बढ़ता है। तो इसी को बोलते हैं रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत। मतलब एक बॉक्स रहता है मेनली समझ लीजिए, ठीक है, उसमें ईंधन भरा रहता है, उसको हम सब किसी ऑक्सीकरण पदार्थ के साथ विस्फोट करते हैं, मतलब ऐसा पदार्थ जो कि जला दे उसको, ठीक है, विस्फोट करते हैं तो उसमें एक उष्मा निकलता है जो कि जेट जेट के रूप में बहुत तीव्र वेग से बाहर निकलता है और उसी कारण से रॉकेट त्वरित गति से आगे बढ़ता है और आसमान में चले जाता है, ठीक है। एक और इसमें उदाहरण आपसे पूछ सकता है कि जेट हवाई जहाज के इंजन भी संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करते हैं, जो कि मैं नीचे लिख चुका हूं, तो ये दोनों आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नदी के जल की अपेक्षा समुद्र के जल में तैरना अधिक आसान होता है, क्यों? तो आंसर देखिए, नदी के जल का घनत्व समुद्र के जल के घनत्व से कम होता है। तो यही आप याद रखेंगे कि नदी का जल का घनत्व अधिक होता है और समुद्र के जल का घनत्व कम होता है। क्यों होता है? क्योंकि नमक मिला होता है समुद्र के जल में, इसलिए मनुष्य को समुद्र में तैरने के लिए जल का कम आयतन हटाना पड़ता है। इस कारण से शरीर का कम हिस्सा जल में डूबेगा। मतलब नदी का पानी और समुद्र के पानी में डिफरेंस होता है, ठीक है। नदी के जल का घनत्व अधिक है, डेंसिटी अधिक है, और समुद्र के पानी का डेंसिटी कम है। तो मनुष्य जो है नदी के पानी में ज्यादा ताकत लगता है और समुद्र के पानी में तैरने में कम ताकत लगता है, ठीक है। तो सिंपल बात आप समझ लिए। अन्य उदाहरण भी समझते हैं इसका, जैसे हिम शैल अथवा हिमखंड जिसको बर्फ बोलते हैं, तो बर्फ जो है जल पर तैरता है। क्यों तैरता है? क्योंकि बर्फ का घनत्व जल के घनत्व से कम होता है। तो डायरेक्ट आप ये याद रखेंगे। एक और नीचे एग्जाम्पल मैं आपको समझाया हूं, लोहे से बना जहाज समुद्र में तैरता है परंतु लोहे का ठोस टुकड़ा यानी कील डूब जाता है। आप देखोगे बड़ी बड़ी जहाज समुद्र में आसानी से तैरता है, लेकिन एक छोटी सी अगर सुई भी अगर आप डाल देंगे पानी के अंदर तो वो डूब जाएगा। इसका कारण क्या है? कील की बनावट इस प्रकार होती है कि उसका भार उसके द्वारा हटाए गए जल के भार से बहुत अधिक होता है, इस कारण से वो डल में, जल में डूब जाता है, ठीक है। सिंपल सा बात ये समझ लीजिए। तो ये दो तीन उदाहरण अगर आप याद रखेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी, और ऐसा क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये सारे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। चलिए पांचवा देखते हैं, प्रकाश वर्ष किसका एसआई मात्रक है? तो इसका आंसर हो जाएगा दूरी। तो ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? दूरी। देखिए बहुत लंबी दूरी मापने के लिए प्रकाश वर्ष का उपयोग होता है। जैसे यहां से सूर्य का दूरी मापेंगे तो किसका उपयोग करेंगे? प्रकाश वर्ष। इसी का एक इकाई पारसेक होता है जो कि मैं नीचे लिखा हूं। तो इसमें दो तीन पॉइंट आप याद कर लेंगे। क्या? एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है प्रकाश की चाल गुना समय, एक वर्ष का समय, ठीक है। तो वही मैं लिखा हूं तीन गुना दस पे पावर आठ, ठीक है, दस पे पावर आठ, ये क्या होता है? प्रकाश की चाल। तीन सौ पैंसठ हो गया एक वर्ष का, चौबीस घंटा और साठ गुना साठ यानी साठ मिनट साठ सेकेंड। इन सबको जब गुना करेंगे आप तो नौ दशमलव चार छह एक गुना दस पे पावर पंद्रह, ये होता है एक प्रकाश वर्ष बराबर। तो आप डायरेक्ट याद रखेंगे एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छह एक इंटू दस पे पावर पंद्रह। उसके नीचे मैं लिखा हूं एक पारसेक, तो एक पारसेक बराबर होता है तीन दशमलव छब्बीस प्रकाश वर्ष या तीन दशमलव जीरो आठ गुना दस पे पावर सोलह। देखिए उसके नीचे एक और डिफिनेशन है, सूर्य के केंद्र से पृथ्वी के केंद्र के मध्य की औसत दूरी एक खगोलीय मात्रक कहलाती है, और एक खगोलीय मात्रक बराबर क्या होता है? तो एक दशमलव चार नौ छह गुना दस पे पावर ग्यारह, ठीक है। तो ये तीनों आप इंफॉर्मेशन याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं हम सब। साबुन के बुलबुले का रंगीन दिखाई देने का कारण क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रकाश का व्यतिकरण। अब समझते हैं कि प्रकाश का व्यतिकरण के अन्य उदाहरण क्या क्या है। तो सीडी का रंगीन दिखाई पड़ना, सीडी आप बचपन में देखे होंगे जिसमें पिक्चर चलता है, ठीक है। तो सीडी का रंगीन दिखाई पड़ने का कारण भी प्रकाश का व्यतिकरण है।
इसके अलावा जल की सतह पर फैले तेल की परत का रंगीन दिखाई पड़ना भी प्रकाश के व्यतिकरण के कारण होता है। अब ये प्रकाश का व्यतिकरण एक्चुअल में होता क्या है, तो मैं नीचे डिफिनेशन लिख चुका हूं। समान आवृत्ति के दो या दो से अधिक प्रकाश तरंगे संक्षरण करते हुए किसी बिंदु पर मिलती है तो उसे बिंदु पर ऊर्जा का पुनः वितरण होता है, इसे प्रकाश का क्या कहते हैं, व्यतिकरण। ठीक है, तो सिंपल ये डिफिनेशन वगैरह नहीं पूछता है, बस मैं लिख चुका हूं। आपसे ये पूछेगा, बस ये तीन उदाहरण आप याद रखेंगे कि साबुन के बुलबुले का रंगीन दिखाई पड़ना, सीढ़ी का रंगीन दिखाई देना और जल की सतह पर फैले तेल की परत का रंगीन दिखाई देना, ये किसके कारण से होता है, तो प्रकाश का व्यतिकरण। चलिए क्वेश्चन नंबर सातवां देखते हैं। हजामत यानी बार्बर, जिसको नाई बोला जाता है, तो बार-बार बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए सेविंग दर्पण के रूप में किस दर्पण का उपयोग करता है? दर्पण मतलब मिरर होता है, आईना, तो इसका आंसर हो जाएगा अवतल दर्पण। अब ये अवतल दर्पण के उपयोग क्या-क्या है, कोई भी इसमें से पूछा जा सकता है। तो पहला है, दंत चिकित्सक अवतल दर्पणों का उपयोग मरीजों की दांत देखने के लिए करते हैं, क्योंकि जो डेंटिस्ट होते हैं वो मरीज का दांत में जो भी आ, इन्फेक्शन फैला हुआ है उसको कैसे देखेंगे, तो अवतल दर्पण। इसका कारण सिंपल सा होता है कि अवतल दर्पण में बड़ा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है, तो उसको आसानी से देखा जा सकता है। दूसरा उदाहरण आपसे ये पूछेगा कि सौर भट्टियों में सूर्य के प्रकाश को केंद्रित करने के लिए अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। तीसरा है, अवतल दर्पण का उपयोग समांतर टॉर्च, सर्च लाइट तथा वाहनों के हेडलाइट के रूप में किया जाता है। यानी जो गाड़ी में लाइट लगा होता है उसमें कौन से दर्पण का उपयोग किया जाता है, तो अवतल दर्पण। तो ये तीन चार उदाहरण आप जरूर याद रखेंगे, कोई भी पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन से दर्पण में सदैव सीधा प्रतिबिंब बनता है और वह छोटा होता है, इस कारण पीछे दूर की वस्तु आसानी से दिखाई देती है। यह दर्पण गाड़ी के साइड मिरर के रूप में उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण। तो उत्तल दर्पण का उपयोग गाड़ी के साइड मिरर में किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि इसका दृष्टि क्षेत्र अधिक होता है और यह बाहर की ओर उभरा भी होता है। इस कारण से समतल दर्पण की तुलना में उत्तल दर्पण ड्राइवर को अपने पीछे के बहुत बड़े क्षेत्र को देखने में समर्थ बनाता है। तो जब भी आप गाड़ी चलाते हैं तो सिर्फ गियर और एक्सीलेटर से तो नहीं चलता है, मिरर से भी चलता है, क्योंकि आप पीछे वाहन को देख पाएंगे और उससे आप बैलेंस कर पाएंगे रोड पे, ठीक है। तो इतना जानकारी सफिशियंट है इसके लिए। आप ये याद रखेंगे कि गाड़ी के साइड मिरर के रूप में कौन से दर्पण का उपयोग होता है, तो उत्तल दर्पण, ये बस आपको याद रखना है, ठीक है। और इसका प्रतिबिंब जरूर आप याद रखेंगे, सीधा बनता है, सदैव सीधा प्रतिबिंब बनता है और छोटा होता है, ठीक है। तो ये दो तीन इंफॉर्मेशन याद रखें। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखते हैं हम सब। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, तारे किस कारण से टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं?
इसका आंसर हो जाएगा प्रकाश के अपवर्तन के कारण, और ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है। देखिए नीचे मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं। रात्रि में समय परिवर्तन के कारण वायुमंडल की विभिन्न परतों का घनत्व बदलता है, जिस कारण से वायु का अपवर्तनांक बदलता रहता है। इस कारण तारे टिमटिमाते हैं। चंद्रमा क्यों नहीं टिमटिमाते हैं अगर पूछ लिया तो? तो चंद्रमा तारों की अपेक्षा आंख पर बड़ा कौन बनाता है, यह टिमटिमाते हुए प्रतीत नहीं होते हैं। तो दो तीन बात आप समझ गए। तारे क्यों टिमटिमाते हैं तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण, डायरेक्ट आप याद कर लें। और नीचे जो दो इंफॉर्मेशन लिखा हुआ है वो भी आप याद रखेंगे। क्या है? सूर्योदय व सूर्यास्त के समय सूर्य क्षितिज से नीचे होने पर भी दिखाई देता है। इस कारण भी प्रकाश, इसका कारण भी क्या है? प्रकाश का अपवर्तन। यानी जब आप देखेंगे कि सूर्योदय हो रहा है और सूर्यास्त हो रहा है तो लग रहा है कि सूर्य जो है वो धरती के नीचे से ऊपर जा रहा है, ठीक है, और सूर्यास्त के समय ऊपर से नीचे जा रहा है। तो ये दिखाई किस कारण से पड़ता है? तो प्रकाश का अपवर्तन के कारण से। इसके अलावा किसी गिलास अथवा बीकर में डूबी हुई छड़ अथवा पेंसिल टूटी हुई या मुड़ी हुई प्रतीत होती है, तो इसका कारण भी क्या है? प्रकाश का अपवर्तन। आप घर में एक प्रैक्टिकल कर सकते हैं। एक बाल्टीन ले लीजिए, उसमें पानी डाल दीजिए, ठीक है, पानी को शांत होने दे दीजिएगा और एक उसमें स्टिक डाल दीजिए, छड़ी, ठीक है। उसके बाद जब पानी शांत हो जाएगा तो आप अगर ध्यान से देखेंगे तो वो जो है छड़ी टेढ़ा नजर आता है। इसका कारण क्या है? प्रकाश का अपवर्तन। ये आप जरूर कीजिएगा अपने घर में, या बाल्टीन में या किसी गिलास में एक सिक्का डाल दीजिएगा तो सिक्का थोड़ा ऊपर उठा हुआ नजर आएगा, तो इसका कारण भी क्या है? प्रकाश का अपवर्तन। मैं सोचा था कि प्रत्येक सेट में 20 क्वेश्चन लूंगा, पर 20 क्वेश्चन के कारण वीडियो की लेंथ जो है वो बहुत बड़ी हो जाएगी, तो देखने में थोड़ी सी आप सबको परेशानी हो सकती है, तो इसलिए मैं हर एक सेट में 10 ही क्वेश्चन लेता हूं, ठीक है। और टोटल एक साल हम सबको करते जाना है। एक साल में हम सब ऐसे क्वेश्चन की संख्या कर लेंगे, तीन सौ पैंसठ गुना दस कर लें तो छत्तीस पचास यानी तीन हजार छह सौ पचास क्वेश्चन कर लेंगे, तब एक भी प्रश्न कहां से छूटने वाला है आपका SCIENCE का, ठीक है। तो चलिए दसवां नंबर देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और समझेंगे, ठीक है। समांतर रेगिस्तान में विचरण करते समय करने वाली यात्रियों को गर्मी के दिनों में कभी-कभी कुछ दूरी पर लहराते हुए जलाशय अथवा दूरस्थ वस्तु या पेड़ों के उल्टे प्रतिबिंब जल में दिखाई पड़ते हैं। यह दृष्टि भ्रम को मरीचिका कहते हैं। यह किस घटना के कारण होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यह घटना पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। चलिए आपको मैं रेगिस्तान जाने नहीं बोलता हूं, एक काम कीजिएगा, आप जब भी गर्मी आता है तो गर्मी में जब आप गाड़ी से जाएंगे तो आगे में बैठिएगा और उस दिन पूरा धूप रहना चाहिए, मतलब जो बहुत ज्यादा धूप रहना चाहिए। अगर आप ध्यान से रोड को देखेंगे तो आपको लगेगा कि आगे पानी है। अगर आप कभी अनुभव किए हो आगे पानी है तो वही मरीचिका होता है, ठीक है, मतलब वो चमकता है, तो उसका कारण क्या है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। लेकिन एक्चुअल में वहां पानी है ही नहीं, रेगिस्तान में कहां से पानी आने लगा, ठीक है। इसलिए इसको क्या बोला गया है? दृष्टि भ्रम।
ये दृष्टि को भ्रम करने वाला है, तो इसी को मरीचिका बोलते हैं। तो इसका कारण यही होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अब ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कुछ और भी उदाहरण समझते हैं। तो हीरों का चमकदार दिखाई पड़ना, हीरा चमकता है आप जानते हैं, इसका भी कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। कांच में पड़ी दरारों का चमकना, यानी शीशा जब टूट जाता है तो वो जब चमकता है तो वो भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। और पेपर वेट में वायु के बुलबुले का चमकना, इसका भी कारण क्या है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो अगर ऐसे उदाहरण के साथ, डिफिनेशन के साथ अगर आप साइंस पढ़ते हैं तो आपका बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन आसानी से मैं करवाऊंगा। इसके अलावा आप बहुत कुछ सीख भी जाएंगे दस क्वेश्चन में। इसको सिर्फ आप दस क्वेश्चन नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि ये पूरा ये दस क्वेश्चन का समरी है और इसका पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा। दो तीन पेज में आराम से इसका आ जाएगा, आपको निकालने में भी ज़्यादा पैसे खर्च नहीं होंगे, आसानी से आप निकाल करके याद कर सकते हैं। और ये प्रश्न आते ही आते हैं। तो चलिए, आपको कैसा लगा ये सीरीज आप कमेंट करके बता सकते हैं। मेरी मेहनत अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब और एक लाइक कर लेंगे, क्योंकि ये तीन सौ पैंसठ दिन ये सीरीज चलने वाला है और आपको नोटिफिकेशन तभी मिलेगा जब आप सब्सक्राइब करेंगे। तो चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच. इसका सेट टू जो आएगा वो प्रश्न संख्या संख्या ग्यारह से बीस रहेगा, ठीक है, और ऐसे ही हम सब आगे बढ़ते जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye and take care.